रात को सोने से पहले आपको लगाना है इस हेयर ऑयल को अपने बालों में। इससे आपके balon ka jhadna रुकेगा। आपके बाल बहुत कम हो गए हैं तो नए बाल आएंगे, नई ग्रोथ होगी इस हेयर ऑयल की हेल्प से, क्योंकि इस ऑयल में हमने एक बहुत ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट मिक्स किया है, उससे हमने इस तेल को बनाया है। तो आपने भी इसी तरह से इस ऑयल को बनाकर स्टोर कर लेना है। जब भी आप शैम्पू करें उससे एवरी सिंगल टाइम इस तेल को लगाकर सोना है रात को और शैम्पू कर लेना है नेक्स्ट मॉर्निंग। जब आप इस ऑयल को अपने बालों की जड़ों पर लगाओगे ना तो आपके स्कैल्प का जो ब्लड सर्कुलेशन है बहुत फास्ट हो जाएगा। इससे कि आपके बाल बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, उसी के साथ बहुत ही एक खूबसूरत सी शाइन आपके बालों में आ जाएगी। आप एक बार इस ऑयल को बनाकर लगाकर शैम्पू कीजिए, फिर आप यकीन मान लेंगे कि इस ऑयल के क्या चमत्कार हैं, क्या मैजिक हो सकते हैं। तो चलिए, अगर आप जानना चाहते हैं इसको बनाने का तरीका तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा विदाउट स्किप किए। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिए विद बेल आइकन। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने लेना है कोई भी एक बर्तन, उसमें जितना ऑयल आप बनाकर स्टोर करना चाहते हैं आप बना सकते हैं, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। आपको लेना है कोकोनट ऑयल। सर्दियों में अक्सर क्या होता है कि नारियल का तेल जम जाता है, तो आपने पहले इसको मेल्ट कर लेना है। इस पूरे प्रोसीजर को आप बिल्कुल ही स्लो फ्लेम पर करेंगे तो जब आप देखें कि ऑयल आपका मेल्ट हो चुका है, यहाँ पर आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल या फिर तिल के तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। और जो इस तेल को खास बनाने वाला है वो है अजवाइन। एक चम्मच आपने इस तेल में अजवाइन डाल देना है। आप स्टडी कीजिए, इसके बारे में आप खुद पढ़िए। अजवाइन से बना हुआ तेल आपके बालों में एक वरदान है या नहीं। इसकी पावर को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए आप इसमें सात से आठ डाल देंगे लौंग। ये दोनों ही चीज़ें गर्म तासीर की होती हैं। जब आप ऑयल में इसको डालकर बनाएंगे, इस ऑयल को प्रिपेयर करके अपने बालों पर लगाएंगे ना, तो इससे आपके स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो जाएगा। ब्लड सर्कुलेशन जब डाउन होता है ना हमारा, तभी हमारे बाल भी झड़ते हैं और हमारे बाल भी नहीं उगते। बस सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर ही आपका ये तेल बनकर रेडी हो जाएगा। जब ये अच्छी तरह से ऐसे गोल्डन ब्राउन से हो जाएं, आपने फ्लेम को ऑफ कर देना है, इसको ठंडा होने देना है और इसको छान कर किसी भी कांच के बर्तन में आपने इसको स्टोर करके रखना है। और जब भी आप शैम्पू करें, आपको बाल धोने हैं, आपने इसी ऑयल को अपने बालों की जड़ों में अच्छी तरह से मालिश करनी है। सर्दियों में अक्सर जो होता है ना, हमारे बालों की ग्रोथ ना रुक जाती है और उनमें फ्रिज भी आ जाता है ठंड की वजह से। तो जब आप इस गुनगुने तेल से अपने बालों की अच्छी तरह से चंपी करेंगे ना, तो बहुत ही खूबसूरत सी शाइन आएगी, balon ka jhadna रुकेगा, नए बाल उगेंगे और सिल्की स्मूथ शाइनी शैम्पू करने के बाद आप खुद नोटिस कर पाएंगे। तो इस तेल को बनाकर आप ज़रूर लगाइएगा अपने बालों में। आप बच्चों को भी लगा सकते हैं, दादी नानी चाची Everybody can use this oil without any side effects. तो अच्छी तरह से इस तरह से आपने भी चंपी करनी है अपने बालों की। गुनगुने तेल को अपने बालों में लगाने के बाद ना आपने एक चोटी बना लेनी है और रात को आराम से सो जाना है और इस ऑयल को अपना मैजिक दिखाने देना है। तो बस यही थी वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care.